और अगली कौन सी फिल्म है जो आप रेकमेंड करेंगे?
अगली फिल्म का नाम है minus thirty one the Nagpur files. और जैसा कि नाम से है कि ये नागपुर शहर की ये कहानी है और इसमें दिखाया गया है कि कोरोना काल में कोई एक मर्डर हुआ है और उस मर्डर को किसने किया है, क्यों हुआ है, कैसे है, उसकी तफ्तीश की ये कहानी है। और ये भी छोटे बजट की ही फिल्म है, इसे प्रतीक मोइत्रो ने निर्देशित किया है। और लगभग ऐसे कलाकार हैं जिनको हम उनकी एक्टिंग के लिए तो जानते हैं, लेकिन हम उन्हें बहुत बड़ा स्टारडम उनके साथ नहीं है।
रुचा
हम्म
जी, रुचा इनामदार हैं, रघुवीर हैं इसमें, raghubiryadav जी हैं, तो इस तरह के इसमें कलाकार हैं।
इनामदार हैं इसमें लीड में। तो ये कोविड पैंडेमिक के दौरान की एक मर्डर मिस्ट्री है।
हाँ, उस दौरान की है कि कोई एक मर्डर हो गया है और उस तरह के उस समय के हालात हम सब जानते हैं कि पुलिस के लिए या मेडिकल साइंस के जो लोग थे उनके लिए कितने मुश्किल हालात थे उन दिनों। तो उन दिनों अगर कोई मर्डर हो गया तो उसकी तफ्तीश कैसे की जा रही है, कैसे हो रहा है, ये वहाँ दिखाती है। और इसके नाम को लेकर मैं आपको एक माइनस थर्टी वन से क्लियर नहीं होता तो मैं आपको एक बताऊं कि नागपुर में एक स्लैंग है, माइनस होना यानी कट जाना, हट जाना, वहाँ से गायब हो जाना,
अच्छा। हाँ।
अच्छा।
तो उस तरह से इसका नाम है। और चूंकि ये एक मर्डर मिस्ट्री है, थ्रिलर है, सस्पेंस है, तो ज़्यादा खुलासा इसके बारे में करना उचित भी नहीं होगा।
हम्म।